नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती के बारे में। तो दोस्तों इससे पहले मैं इस वीडियो का Part 1 अपलोड कर चुका हूं, जिसमें मैंने आपके लिए बताया था कि उत्तर प्रदेश में 5200 प्लस पदों पर लेखपालों की भर्ती जल्द होने वाली है। तो दोस्तों अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को भी जाकर आप देख लें। उस वीडियो का लिंक जो है वो मैं आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इस बार जो भर्ती होने वाली है वो बिना इंटरव्यू के भर्ती होगी, कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा आपका, केवल आपका एक रिटन एग्जाम होगा। तो जो भी कैंडिडेट्स रिटन एग्जाम में सफल होंगे उनके लिए लेखपाल के तौर पे काम करने का मौका मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर कोई भी इंटरव्यू नहीं होगी, ये बात बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। और यहाँ पर इसीलिए इंटरव्यू नहीं होगा तो इसके लिए दोस्तों सिलेबस में एक बहुत बड़ा बदलाव किया गया है, जो कि मैं आपके लिए इस वीडियो में आगे जाके बताऊंगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं इस वीडियो में आपको तीन चीज़ें बहुत ही अच्छी तरह से आज समझाने वाला हूँ। सबसे पहले है यहाँ पे हमारा सिलेक्शन प्रोसेस, उसके बाद में दोस्तों मैं बताऊंगा आपके लिए एग्जाम पैटर्न क्या होगा आपका और डिटेल्ड सिलेबस। तो इन चीज़ों के बारे में मैं आपके लिए आगे के वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो में बने रहना लास्ट तक। तो रिक्वेस्ट करना चाहता हूं वीडियो शुरू करने से पहले कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे UPSSSC लेखपाल 2020 एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो एग्जाम का आपका जो पैटर्न क्या होगा दोस्तों उसके बारे में मैं आपके लिए यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि उत्तर प्रदेश लेखपाल की लिखित परीक्षा 100 अंक की होती है, जिसमें 100 प्रश्न होते हैं। तो यहाँ पर जो आपकी जो लिखित परीक्षा होती है वो 100 अंक की होती है और 100 प्रश्न होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल ये बात निश्चित है कि आपका एक एक प्रश्न जो होता है वो एक अंक का होता है, 100 प्रश्न 100 अंक। तो आपका जो पेपर होगा वो 100 अंक का होगा। और UPSSSC लेखपाल के लिखित परीक्षा के 4 विषय होते हैं। तो 4 विषय कौन कौन से होते हैं मैं आपके लिए आगे जाके बताऊंगा। लिखित परीक्षा जो होगी आपकी वो OMR sheet पर ली जाएगी। प्रत्येक सेक्शन में 25 प्रश्न होंगे, जिसमें प्रत्येक सेक्शन के लिए 25 अंक होंगे। तो यहाँ पर 4 विषय होंगे आपके, 4 सब्जेक्ट होंगे इस एग्जाम में। प्रत्येक विषय 25 अंक का होगा और उसमें 25 ही प्रश्न होंगे। और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात यह है दोस्तों कि प्रश्न के 1/4 अंक का नकारात्मक यानी कि नेगेटिव मार्किंग भी होगी। तो इस भर्ती में दोस्तों नेगेटिव मार्किंग भी होगी, तो इसलिए आपके लिए बहुत अच्छे से तैयारी करनी है। कोई भी क्वेश्चन के लिए जो अगर आपको नहीं आता है तो उसको नहीं करके आना है, नहीं तो आपके नेगेटिव मार्किंग से जो आप सही क्वेश्चन से भी करके आएंगे वो भी उनमें से आपके नंबर काट लिए जाएंगे। तो यहाँ पर जो 4 सब्जेक्ट होंगे यहाँ पे वो ये होंगे, नंबर 1 हिंदी, हिंदी में होगी दोस्तों आपकी सामान्य हिंदी। उसके बाद में आपका मैथ होगा, जो कि गणित, उसके बाद में आपका आएगा General Knowledge यानी कि सामान्य ज्ञान, फिर आएगा आपका rural development and rural society, ग्राम समाज एवं विकास। ये आपके चार सब्जेक्ट होंगे। एक बार फिर से बता देना चाहता हूँ, नंबर वन हिंदी, नंबर दो मैथ, नंबर तीन General Knowledge एंड नंबर चार rural development and rural society. तो ये आपके चार सब्जेक्ट होंगे, चारों सब्जेक्ट के लिए पच्चीस पच्चीस प्रश्न होंगे और हर प्रश्न के लिए एक एक अंक होगा। तो यहाँ पर आपके टोटल कुल मिला के सौ अंक होंगे और सौ ही प्रश्न होंगे। तो आगे के वीडियो में हम जान लेते हैं दोस्तों एग्जाम पैटर्न के बारे में थोड़ा सा डिटेल में। तो यहाँ पर जनरल हिंदी मतलब सामान्य हिंदी आपकी number of questions 25, number of marks 25। Math होगा आपका 25 अंक का और यहाँ पर मार्क्स भी आपको 25 मिलेंगे। General Knowledge यानी कि सामान्य ज्ञान, सामान्य ज्ञान आपका नंबर ऑफ क्वेश्चंस 25 होंगे और मार्क्स भी आपके 25 ही होंगे। उसके बाद में लास्ट सब्जेक्ट आता है आपका rural development and rural society, ग्राम समाज एवं विकास। तो ग्राम समाज एवं विकास में आपके 25 क्वेश्चंस होंगे और 25 ही मार्क्स होंगे। तो कुल मिला के आपके जो टोटल होगा वो 100 क्वेश्चंस होंगे और 100 मार्क्स होंगे। तो दोस्तों एग्जाम पैटर्न क्या होगा वो मैं आपके लिए अच्छी तरह से समझा चुका हूँ। उसके बाद में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं, महत्वपूर्ण बिंदु, उन पर भी नजर डालना एक बार बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों नंबर वन पे है there will be negative marking of one by four marks for any wrong answer in the UPSSSC Lekhpal 2020। तो यहाँ पर आपका वन बाई फोर का जो है वो निगेटिव मार्किंग होगी। उसके बाद में दोस्तों नंबर टू पे आता है आपका the total times duration of exams will be 90 minutes, मतलब एक घंटा तीस मिनट का आपका जो होगा वो आपके लिए टाइम होगा। तो 100 क्वेश्चन आपके लिए 90 मिनट में करने होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके पास में टाइम की बहुत ही ज़्यादा कमी होगी, आपके लिए एक प्रश्न के लिए एक मिनट भी नहीं दिया जा रहा है। तो यहाँ पर आपको नब्बे क्वेश्चन सॉरी सौ क्वेश्चन के लिए नब्बे मिनट का टाइम दिया जाएगा, मतलब एक घंटा तीस मिनट का आपका होगा जो पेपर होगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों तीन number point, there will be no interview in UPSSSC Lekhpal. तो ये बात मैं आपको जो इस वीडियो की मैंने Part 1 डाली थी उसमें भी बता चुका हूँ और इस वीडियो में भी बता चुका हूँ कि इस बार जो आपकी भर्ती होने वाली है वो ओनली लिखित परीक्षा पे होने वाली है, यहाँ पर आपका कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा। तो बहुत बड़ी खुशी की बात है दोस्तों, यहाँ पे आप केवल लिखित परीक्षा ही पास करनी होगी आपके लिए उत्तर प्रदेश में लेखपाल के तौर पर भर्ती होने के लिए। तो दोस्तों मैंने आपके लिए यहाँ पर एग्जाम पैटर्न और कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जो थे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उनके बारे में बता दिया है। अभी आगे की वीडियो में आपके लिए बताऊंगा सिलेक्शन प्रोसेस। तो UPSSSC लेखपाल 2020 का जो सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है दोस्तों वो आप ध्यान से सुन लीजिए। तो यहाँ पर UPSSSC लेखपाल 2020 के लिए केवल लिखित परीक्षा होगी। परीक्षा बहुविकल्पीय प्रश्न पर आधारित होगी। उम्मीदवारों को UPSSSC लेखपाल पेपर के लिए उपस्थित होना होगा, जिसमें 100 अंकों के 100 प्रश्न होंगे। UPSSSC लेखपाल पेपर में 4 सेक्शन होंगे। तो इसके बारे में मैं भी मैं भी मैं आपके लिए पहले ही बता चुका हूँ कि यहाँ पर जो आपका जो एग्जाम होंगे वो बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे। इस एग्जाम में आपके लिए 90 मिनट मिलेंगे। 90 मिनट में आपके लिए 100 क्वेश्चंस करने होंगे। आपके पास में जो ये पेपर होगा इसमें चार सब्जेक्ट होंगे। चारों सब्जेक्ट मैं आपके लिए बता चुका हूँ। हर सब्जेक्ट के लिए 25 अंक होंगे और 25 ही उनके लिए प्रश्न होंगे। तो टोटल मिला के यहाँ पर 100 अंक और 100 प्रश्न होंगे। तो यहाँ पर 100 प्रश्न 100 अंक जो आपके लिए 90 मिनट में पूरे करने हैं। तो आप केवल सिलेक्शन प्रोसेस इतना ही है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर इंटरव्यू के लिए पहले ही मना कर दिया गया है कि इस बार लेखपाल भर्ती के लिए कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा। तो दोस्तों, जो मेरी इस लेखपाल भर्ती से रिलेटेड नेक्स्ट वीडियो आने वाली है, दो वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ, Part 1 और एक ये Part 2। अभी जो पार्ट थर्ड आने वाला है उसमें मैं आपके लिए बताऊंगा ये जो चारों सब्जेक्ट मैंने आपको बताए, हिंदी, मैथ और जो भी दो सब्जेक्ट मैंने आपके लिए और बताए, उनके बारे में मैं डिटेल में बताऊंगा कि आपको हिंदी में किस किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, मैथ में आपको क्या क्या पढ़ना होगा और जो भी दो क्वेश्चन सब्जेक्ट और बचे हैं उनमें आपके लिए क्या क्या पढ़ना जरूरी होगा। तो पार्ट थर्ड जरूर देखिएगा। तो पार्ट थर्ड देखने के लिए दोस्तों एक दिन का आपको इंतजार करना पड़ेगा। कल आपके लिए मैं वो वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा। तो उसके लिए आपको हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब करना होगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना होगा, जिससे ये जो डिटेल है वो सभी उम्मीदवारों तक पहुंच सके और समय रहते वो इस लॉकडाउन का फ़ायदा उठाकर अपनी तैयारी में जुट जाएं। तो दोस्तों, इस चैनल पे आपके लिए उत्तर प्रदेश लेखपाल से संबंधित हर पल पल की अपडेट मिलती रहेगी, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में। Thank you for watching. तब तक के लिए नमस्कार।